जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका बहादुर सर और दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं एक Current Affairs का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक। टॉपिक का नाम है भारत और विश्व में बने प्रथम रिकॉर्ड। पिछले एक साल में भारत और विश्व में जो प्रथम रिकॉर्ड बने हैं उनसे रिलेटेड आज हम टॉप हंड्रेड एमसीक्यू को डिस्कस करने वाले हैं। याद रखना दोस्तों, सारे एमसीक्यू मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं और सभी एमसीक्यू को हम बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा में डिस्कस करेंगे। मतलब ये वीडियो बेहद ही शानदार और ज़बरदस्त होने वाला है। तो आइए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के पहले मुख्यमंत्री कौन बने हैं? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अभी जम्मू कश्मीर के जो पहले मुख्यमंत्री हैं ये उमर अब्दुल्ला बन गए हैं। ठीक है, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ कि जम्मू कश्मीर के ये पहले मुख्यमंत्री हैं, तो आइए इसके लिए हम डिटेल से समझ लेते हैं। देखो, जम्मू कश्मीर पहले क्या था? एक विशेष राज्य था। ठीक है, फिर 31 अक्टूबर 2019 को ये केंद्र शासित प्रदेश बन गया और केंद्र शासित प्रदेश बनने के बाद यहाँ पहली बार चुनाव हुआ है। तो जम्मू कश्मीर के जो पहले सीएम हैं वो उमर अब्दुल्ला बन गए हैं। ठीक है, कौन सी पार्टी से हैं ये? तो ये जम्मू कश्मीर नेशनल कांग्रेस पार्टी से हैं। ठीक है, याद रखेंगे आप लोग सारे फैक्टों को। नंबर सेकेंड क्वेश्चन है, यूपीएस यानी कि यूनिफाइड पेंशन स्कीम लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया? तो दोस्तों यूपीएस लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है महाराष्ट्र। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आइए हम डिटेल से समझ लेते हैं। तो जो यूपीएस स्कीम है इसका फुल फॉर्म क्या है? यूनिफाइड पेंशन स्कीम। और याद रखना केंद्र सरकार ने इस स्कीम को मंजूरी दे दी है। इस स्कीम में क्या होगा, तो जो कर्मचारी हैं उनके रिटायरमेंट के बाद एक सुनिश्चित पेंशन मिल सकेगी इस स्कीम के तहत। अभी कर्मचारियों को कौन सी स्कीम के तहत पेंशन दी जाती है? तो एनपीएस के तहत अभी कर्मचारियों को पेंशन मिलती है। एनपीएस मतलब ने, नेशनल पेंशन स्कीम। और कर्मचारी कर्मचारी जो हैं ये लगातार ओपीएस की मांग कर रहे थे, ठीक है, यानी कि ओल्ड पेंशन स्कीम की मांग कर रहे थे। तो केंद्र सरकार ने कहा भैया हम ओपीएस तो नहीं देंगे, लेकिन ओपीएस से बेहतर एक चीज़ चालू कर रहे हैं। तो ऐसा केंद्र सरकार का कहना है कि ये ओपीएस के जैसा ही है और इसका इसको क्या नाम दिया है? यूपीएस। अब यूपीएस में क्या होगा, तो कोई एक कर्मचारी है, ठीक है, उस कर्मचारी ने सरकार की सेवा करी है कम से कम दस साल, तो कम से कम जिसने दस साल सेवा करी है उसको हर महीने पेंशन के रूप में दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे यूपीएस के तहत। ये यूपीएस बोलता है। और यदि आपने कम से कम पच्चीस वर्षों तक सरकार की सेवा करी है, ठीक है, तो पच्चीस वर्षों बाद यदि आप रिटायर्ड होते हैं तो जो लास्ट का आपका एक साल है, ठीक है, तो लास्ट के बारह महीने में जो प्राप्त औसत मूल वेतन है, ठीक है, मूल वेतन का एवरेज निकाला जाएगा लास्ट ट्वेल्व मंथ का, और फिर उसका पचास परसेंट पेंशन के रूप में दिया जाएगा। ये कहता है यूपीएस। पहले जो ओपीएस था तो रिटायरमेंट का जो लास्ट महीना है उसमें यदि आपका पेमेंट साठ हज़ार रुपये हुआ, ठीक है, तो आपको तीस हज़ार रुपये मंथली दिए जाते थे। लेकिन अब कह रहे हैं कि हम ये लास्ट के जो बारह महीने हैं, ठीक है, इसका औसत निकालेंगे और जितना आएगा उसका आधा हम पेंशन के रूप में देंगे, ठीक है, ये कहा जा रहा है यूपीएस में। समझ गए आप लोग। नंबर थर्ड क्वेश्चन है, किस यूनिवर्सिटी में भारत के पहले संविधान संग्रहालय का उद्घाटन किया गया? तो भारत के पहले संविधान संग्रहालय का उद्घाटन ये ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी में किया गया है। हम डिटेल की बात करें तो ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी ये हरियाणा के सोनीपत में है और इसी में भारत का पहला संविधान संग्रहालय स्थापित हुआ है। और इस संग्रहालय का नाम क्या है? संविधान अकेदमी और अधिकार और स्वतंत्रता संग्रहालय। इसका उद्घाटन 26 नवंबर 2024 को संविधान दिवस के अवसर पर किया गया। नेक्स्ट वन की बात करें तो भारत का पहला राइस एटीएम कहाँ पर लॉन्च हुआ है? भारत का पहला चावल एटीएम दोस्तों इसको लॉन्च किया गया है उड़ीसा राज्य में। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो उड़ीसा सरकार ने जो राशन कार्ड धारक हैं उनके लिए भारत का पहला जो कि 24 घंटे सर्विस देता है, तो ऐसी एक मशीन लॉन्च करी है, ठीक है, और इस मशीन से चावल निकलते हैं। इसको नाम दिया गया है अन्नपूर्ति ग्रेन एटीएम, ठीक है, याद रखना ये भारत का पहला चावल एटीएम या फिर राइस एटीएम है, ठीक है, उड़ीसा सरकार ने इसको लॉन्च किया है। बताओ हाल ही में दुनिया की पहली मिस एआई का ताज किसने जीता है? दुनिया की पहली मिस एआई का ताज जो है ये केंजा लैली ने जीता है, केंजा लैली। यदि हम इनकी बात करें ये कौन है, तो ये मोरक्को की इन्फ्लुएंसर हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, इसको आप ज़रूर याद रखेंगे। बताओ आज़ादी के बाद ओलंपिक के एक ही संस्करण में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन बनी? तो एक ही संस्करण में दो पदक जीतने वाली जो पहली भारतीय एथलीट हैं ये मनु भाकर बनी हैं, ठीक है। मनु भाकर ने अभी पेरिस ओलंपिक हुआ है तो पेरिस ओलंपिक में दो ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, ठीक है। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन है, बताइए किसने पैरालंपिक खेलों में भारत के लिए दो स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला बनकर इतिहास रच दिया है? तो पैरालंपिक खेलों में भारत के लिए दो स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला कौन बनी है? ये बनी है अवनी लेखरा, ठीक है। अभी पेरिस पैरालंपिक हुआ तो इसमें अवनी लेखरा ने गोल्ड मेडल जीता और इससे पहले जो टोक्यो ओलंपिक हुआ था 2020 में उसमें भी अवनी लेखरा ने गोल्ड मेडल जीता था और ये भारत के लिए दो गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली महिला बन गई हैं, ठीक है, पैरालंपिक खेलों में, इसलिए इनका नाम आप ज़रूर याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस एयरपोर्ट पर 2027 तक भारत की पहली एयर ट्रेन शुरू की जाएगी? तो भारत की पहली एयर ट्रेन ये कहाँ पर शुरू की जाएगी? तो ये इंदिरा गांधी एयरपोर्ट नई दिल्ली में शुरू की जाएगी। दोस्तों जो इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है नई दिल्ली का, इसने 2027 के अंत तक टर्मिनल वन और तीन के बीच में यात्रियों की आवाजाही को आसान बनाने के लिए एक ऑटोमेटेड मूवर शुरू करने की योजना बनाई है। और इस ये जो परियोजना है ये सात दशमलव सात किलोमीटर रास्ता तय करेगी और इसमें जो बसों पर निर्भरता होता होती है, डिपेंडेंसी होती है कि बस मिल जाएगी, ये निर्भरता भी कम हो जाएगी, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को ने किस भारतीय शहर को संगीत शहर घोषित किया है? तो संगीत का शहर यानी कि सिटी ऑफ म्यूजिक, ये किस शहर को घोषित किया है यूनेस्को ने? ये मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर को घोषित किया है। और इसी क्रम में दोस्तों यूनेस्को ने भारत का पहला साहित्य शहर भी घोषित किया। तो भारत का पहला साहित्य शहर ये कोझिकोड के लिए घोषित किया गया और ये शहर केरला का शहर है, ठीक है। अंतरिक्ष में पहुंचने वाले पहले भारतीय पर्यटक कौन बने हैं? तो अंतरिक्ष में पहुंचने वाले पहले भारतीय पर्यटक ये गोपीचंद थोटाकुरा बने हैं। नेक्स्ट है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति कौन बनी है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों नईमा खातून अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति बन गई हैं। बताओ, राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीतने वाली पहली भारतीय महिला रेसर कौन बनी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डायना पुंडोले। और डायना पुंडोले ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो ये महाराष्ट्र के पुणे से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट है, रेचल रीव्स किस देश की पहली महिला वित्त मंत्री बनी है? तो रेचल रीव्स जो हैं ये ब्रिटेन की पहली महिला वित्त मंत्री बनी हैं। नेक्स्ट है, थ्री स्टार ग्रैंड प्रिक्स घुड़सवारी प्रतियोगिता जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Shruti Vora, D option correct answer हो जाएगा। बताइए, जुलाई 2024 में लगातार सात बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन बनी है? तो ये तो सभी को पता होगा, निर्मला सीतारमन। और ये लगातार सात बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट कौन बनी है? तो भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट ये अनामिका वी राजू बनी हैं। दोस्तों जितने भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ सारे क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं। हम टॉप हंड्रेड क्वेश्चन को यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, तो आप लोग अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लगाइएगा और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपने कितने क्वेश्चन के सही आंसर दिए हैं।
चलो नेक्स्ट वन की हम बात करें तो बताओ, भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला कौन बनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये बनी है दोस्तों प्रीति रजक। और प्रीति रजक ये मध्य प्रदेश की एक निशानेबाज हैं। कहाँ की हैं? मध्य प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लाउडिया सीनबॉम किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो ये मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। और इसी क्रम में एक है जुडिथ जुडिथ सुमिनवा तुलुका, इनका नाम भी याद रखना। ये जो हैं पहली महिला प्रधानमंत्री बनी हैं किस देश की? तो ये कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य की पहली महिला प्रधानमंत्री बन गई हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अगस्त 2024 में दक्षिण भारत का पहला आदिवासी पुस्तकालय कहाँ पर खोला गया? दोस्तों दक्षिण भारत का पहला आदिवासी पुस्तकालय, इसको नाम दिया गया है कानू, और ये कहाँ पर खोला गया है? तो ये कर्नाटक के चामराजनगर में खोला गया। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का दर्जा प्राप्त करने वाला भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा बन गया? तो शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन का दर्जा प्राप्त करने वाला भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन गया है। और ये हवाई अड्डा कहाँ पर है? न्यू दिल्ली के अंदर। बताओ हाल ही में कौन सा राज्य छात्राओं को सैनिटरी नैपकिन खरीदने के लिए नगद राशि प्रदान करने वाला पहला राज्य बन गया? तो छात्राओं के लिए सैनिटरी नैपकिन खरीदने के लिए नगद राशि देने वाला पहला राज्य जो है ये मध्य प्रदेश बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य सभी फसलों के लिए एमएसपी पर खरीदने वाला पहला राज्य बन गया? एमएसपी क्या होता है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो सभी फसलों को मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर खरीदने वाला जो पहला राज्य है ये हरियाणा बन गया है। नेक्स्ट वन की बात करें, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष और सीईओ कौन बने हैं? तो ये बने हैं सतीश कुमार, और इनने जया वर्मा सिन्हा का स्थान लिया है। और सतीश कुमार इस पद पर पहुंचने वाले पहले दलित व्यक्ति हैं, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आप इसी प्रकार से Current Affairs के हर टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं बिल्कुल कम समय में और आसान भाषा में, तो इसके लिए हमारी Current Affairs की अपडेट ई बुक लॉन्च हो गई है। इस ई बुक के अंदर आपको साठ से ज़्यादा टॉपिक मिल जाएंगे और मंथली Current Affairs भी मिल जाएगा। और इसी क्रम में Static GK की रामबाण ई बुक और सामान्य विज्ञान की ई बुक लॉन्च हो गई है। इन सभी ई बुक को परचेस करके आप अपने स्टडी को और भी मजबूत बना सकते हैं। आइए नेक्स्ट वन की बात करें, बताओ अगस्त 2024 में लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये अभिनेता शाहरुख खान बन गए हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बताओ कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार कुष्ठ रोग मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया? तो कुष्ठ रोग से मुक्त होने वाला जो दुनिया का पहला देश है ये जॉर्डन देश बन गया है। अच्छा, कुष्ठ रोग के बारे में आपको पता होगा कि किस चीज़ से ये होता है, बैक्टीरिया से होता है कि वायरस से होता है। कुष्ठ रोग जो है ये बैक्टीरिया से होता है। अब बताओ कि किस बैक्टीरिया से ये होता है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। तो एक बैक्टीरिया है माइक्रोबैक्टीरियम लेप्रे, इस बैक्टीरिया के कारण कुष्ठ रोग होता है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पहले अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय सौर महोत्सव का जो पहला संस्करण है इसका आयोजन नई दिल्ली में हुआ है। चूँकि पहला संस्करण है इसलिए क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाता है। बताइए, सितंबर 2024 में नरेंद्र मोदी जी किस देश की यात्रा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने हैं? तो नरेंद्र मोदी जी ये ब्रुनेई की यात्रा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने हैं। ठीक है, एशिया ओलंपिक परिषद के पहले भारतीय अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो ये चुने गए हैं Randhir Singh. A option correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, एशियाई राजा गिद्धों के लिए भारत के पहले संरक्षण और प्रजनन केंद्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया? तो एशियाई राजा गिद्धों के लिए भारत के पहले संरक्षण और प्रजनन केंद्र का उद्घाटन जो है ये उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में किया गया है। डी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। बताइए दोस्तों, जंगल की आग का पता लगाने के लिए पहला उन्नत एआई सिस्टम कहाँ पर लॉन्च हुआ है? तो ये पेंच टाइगर रिजर्व में लॉन्च हुआ है। और पेंच टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है? तो ये महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। बताओ, हाल ही में भारत के पहले अंडरग्राउंड म्यूजियम का उद्घाटन किस मुगल बादशाह के मकबरे में किया गया? तो भारत के पहले अंडरग्राउंड म्यूजियम का उद्घाटन जो है ये हुमायूं के मकबरे में किया गया। और हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है? नई दिल्ली में, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हंड्रेड परसेंट हाइड्रोजन से चलने वाली दुनिया की पहली वाणिज्यिक यात्री नौका कहाँ, किस देश में लॉन्च की गई है? तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट हाइड्रोजन से चलने वाली दुनिया की पहली वाणिज्यिक यात्री नौका ये लॉन्च करी गई है अमेरिका देश में। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए किस देश ने दुनिया की पहली high speed hydra कार्बन फाइबर ट्रेन बनाई है? तो दुनिया की पहली high speed carbon fibre train जो है ये बनाई है चाइना देश ने। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। तो चाइना ने दुनिया की पहली high speed carbon fibre train बनाई है। ये ट्रेन इतिहास की पूरी तरह से कार्बन फाइबर से बनी यात्री ट्रेन है और ये एडवांस ट्रेन सतासी मील प्रति घंटे यानी कि 140 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड तक पहुंच सकती है। बताओ, बेहतर न्याय प्रदान करने के लिए किस राज्य ने पहली गवाही संरक्षण योजना को मंजूरी दी है? तो दोस्तों ऐसी पहली योजना जो है ये असम राज्य ने लॉन्च करी है। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? तो गवाहों की सुरक्षा सुनिश्चित करना ताकि उनको डरा धमकाकर कोई गलत बयान ना दिया, दिलाया जा सके कोर्ट में। ठीक है, तो उनके लिए सुरक्षा सुनिश्चित करी जाएगी गवाही संरक्षण योजना के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? तो महाराष्ट्र की पहली महिला मुख्य सचिव ये सुजाता सोनिक बनी है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। महिला टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे तेज दोहरा शतक बनाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? दोस्तों ये बनी है शेफाली वर्मा। ठीक है, नेक्स्ट है, दुनिया की पहली सुसाइड मशीन सर्को सुसाइड पोड किस देश ने लॉन्च करी है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। दुनिया की पहली सुसाइड मशीन लॉन्च हुई है और इस मशीन को क्या नाम दिया गया है? तो सर्को सुसाइड पोड इस मशीन को नाम दिया गया है और ये मशीन जो है दोस्तों ये स्विट्जरलैंड लैंड ने लॉन्च करी है। आइए हम डिटेल से जान लेते हैं। तो दुनिया की पहली सुसाइड मशीन को स्विट्ज़रलैंड देश की सरकार ने मंजूरी भी दे दी है और इस मशीन का नाम सर्को सुसाइड पोड रखा गया है। आप लोग इस मशीन को फोटो में देख पा रहे होंगे। और इस मशीन को एग्जिट इंटरनेशनल नाम की एक संस्था है, इस संस्था के डायरेक्टर फिलिप नेट नेटस्के ने बनाया है। ये जो डॉक्टर साहब हैं ना, इन डॉक्टर साहब को डॉक्टर डेथ के नाम से भी जाना जाता है। अब मरने की मशीन ही बना ली। अच्छा, ऐसा नहीं है कि आप सुसाइड करना चाहते हैं तो इस मशीन में जाइए और मर जाइएगा, ऐसा नहीं है। इस पोर्ट के माध्यम से, इस मशीन के माध्यम से यदि किसी को सुसाइड करना है तो पहले वो क्या करेगा, पहले वो सरकार से परमिशन लेगा। और सरकार परमिशन किन को देती है? जो बहुत गंभीर रोगों से पीड़ित हैं, जिनका इलाज नहीं हो पा रहा है, मतलब समझ रहे, उस रोग का इलाज ही नहीं है, वो लगातार तड़प रहा है उस इलाज के कारण। तो ऐसे कुछ लोगों के लिए ये मशीन बनाई गई है। और इस मशीन बनाने वाले जो डॉक्टर साहब हैं, इनका दावा है कि इस मशीन इस मशीन में लगभग एक से पाँच मिनट के अंदर लोगों की मृत्यु हो जाती है, कम समय में, तड़पना नहीं पड़ता है। ठीक है, कम समय में मृत्यु हो जाती है। बताओ, बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर जो हैं ये सुमन कुमारी बन गई हैं। कौन बन गई हैं दोस्तों? सुमन कुमारी।
नेक्स्ट है, वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए जीडी बिरला पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला वैज्ञानिक कौन बनी है? तो जीडी बिरला पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला वैज्ञानिक दोस्तों ये अदिति सेंडे बनी है। ठीक है, जीडी बिरला पुरस्कार की बात करें तो ये भारत में काम करने वाले 50 वर्ष से कम उम्र के भारतीय वैज्ञानिकों को उत्कृष्ट कार्य के लिए दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, आईसीसी एलीट एम्पायर पैनल में शामिल होने वाले बांग्लादेश के पहले एम्पायर कौन बने हैं? दोस्तों ये बन गए हैं Sharfuddoula Ibne Shahid. B option correct हो जाएगा। नेक्स्ट है, एशियाई जिम्नास्टिक चैंपियनशिप 2024 में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय जिम्नास्टिक कौन बनी है? तो ये दीपा कर्माकर बनी है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए, भारत की किस कंपनी ने दुनिया की पहली सीएनजी संचालित मोटरसाइकिल को लॉन्च करने की घोषणा करी? तो दुनिया की पहली सीएनजी संचालित मोटरसाइकिल, इसको बुर्जर 125 नाम दिया गया है और इसको बजाज ऑटो लिमिटेड ने लॉन्च करने की घोषणा करी है। ठीक है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बताओ, इदासिसा नोंगरोंग को किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया गया? तो इदासिसा नोंगरोंग का नाम आप याद रखो, ये मेघालय की पहली महिला डीजीपी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी कौन बनी है? तो इसी क्रम में महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी जो है ये रश्मि शुक्ला बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी? तो उड़ीसा विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी है प्रमीला मलिक। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताओ, हाल ही में राधा रतूड़ी किस राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है? तो ये उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है राधा रतूड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? तो पहली महिला मुख्य न्यायाधीश पूछा जाए उत्तराखंड की तो ये ऋतु बाहरी बनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के पहले ऐसे व्यक्ति का नाम बताइए जो कि ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के अध्यक्ष बने हैं। तो दोस्तों बीबीसी के अध्यक्ष भारतीय मूल के पहले व्यक्ति बने हैं, इनका नाम क्या है? इनका नाम है समीर शाह है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसी क्रम में भारतीय मूल के ऐसे पहले व्यक्ति का नाम बताइए जो कि वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष बने हैं। तो वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष बनने वाले भारतीय मूल के पहले व्यक्ति का नाम क्या है? अजय बंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पहले भारतीय का नाम बताइए जो कि बिम्स्टेक के महासचिव बने हैं। तो बिम्स्टेक के महासचिव बनने वाले पहले भारतीय व्यक्ति का नाम है इंद्रमणि पांडे। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त कौन बने हैं? तो भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त ये हीरालाल सामरिया बन गए हैं। ठीक है, ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? राजस्थान से ये बिलोंग करते हैं। बताओ, विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव कौन बनी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेलेस्टे सोलो। ये विश्व मौसम विज्ञान संगठन की पहली महिला महासचिव बनी है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना 1950 है, हेडक्वार्टर है जेनेवा में और सदस्य देशों की संख्या है एक सौ तिरानवे। नेक्स्ट है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा रवनीत कौर जो है ये भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष बनी हैं। बताओ, बिजनेस मैनेजमेंट में हार्वर्ड विश्वविद्यालय का पाठ्यक्रम पेश करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय कौन सा बना? देखो, बिजनेस मैनेजमेंट में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का सिलेबस पेश करने वाला भारत का पहला विश्वविद्यालय जो है ये चंडीगढ़ विश्वविद्यालय बन गया है। ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताओ, भारत का पहला हरित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ पर शुरू किया गया? तो ये मध्य प्रदेश के विजयपुर में शुरू किया गया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, गेल इंडिया लिमिटेड ने अपना पहला ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र मध्य प्रदेश के विजयपुर में शुरू किया गया। ठीक है, और गेल इंडिया लिमिटेड ने इसको शुरू किया है। तो गेल इंडिया लिमिटेड की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में, संदीप कुमार गुप्ता इसके सीएमडी हैं। नेक्स्ट है, कांस फिल्म महोत्सव 2024 में ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाली पहली भारतीय फिल्म कौन सी बनी? तो कांस फिल्म महोत्सव में ग्रैंड प्रिक्स जीतने वाली पहली भारतीय फिल्म जो है ये बन गई है All We Imagine as Light movie. C option correct answer हो जाएगा। अच्छा, इस मूवी के डायरेक्टर की यदि हम बात करें तो पायल कपाड़िया इस मूवी की डायरेक्टर हैं। ठीक है, डायरेक्टर का नाम भी याद रखना। और इसी क्रम में सतहत्तरवें कांस फिल्म महोत्सव 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो दोस्तों ये बन गई हैं अनसुईया सेन गुप्ता। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस किस देश ने लॉन्च किया? दुनिया का पहला सिक्स जी डिवाइस ये जापान ने लॉन्च किया है और ऐसा मानना है कि ये फाइव जी से बीस गुना ज़्यादा स्पीड देगा। कितनी? बीस गुना ज़्यादा स्पीड। नेक्स्ट, दुनिया की पहली वैदिक घड़ी किस शहर में स्थित है जिसका उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी जी ने किया है? मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। दुनिया की पहली वैदिक घड़ी जो है ये स्थित है महाकाल नगरी उज्जैन में, मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित है। आइए हम डिटेल से समझ लेते हैं। तो पीएम मोदी जी ने फरवरी 2024 को दुनिया की पहली वैदिक घड़ी का उद्घाटन मध्य प्रदेश के उज्जैन में किया है। ये जो वैदिक घड़ी है दोस्तों, ये उज्जैन में जंतर मंतर के भीतर पचासी फीट ऊंचे टावर पर लगाई गई है और इस ये जो वैदिक घड़ी है इसको विक्रमादित्य वैदिक घड़ी नाम दिया गया है। इसका उद्देश्य है लोगों में वैदिक समय की कैलकुलेशन से परिचित कराना। और अभी एक फैक्ट याद रखना, अभी कुछ समय पहले देश की पहली जलवायु घड़ी भी स्थापित करी गई थी। और देश की पहली जलवायु घड़ी ये नई दिल्ली में वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद द्वारा स्थापित करी गई थी। ठीक है, भारत की पहली एआई टीचर यानी कि भारत की पहली आर्टिफिशियल टीचर भी लॉन्च हो गई है। कहाँ पर लॉन्च हो गई हैं? तो ये केरला में लॉन्च हुई हैं और इन टीचर को आयरिस नाम दिया गया है। डिटेल की बात करें तो केरला का तिरुअनंत तिरुअनंतपुरम में एक हायर सेकेंडरी स्कूल है और इसी स्कूल में भारत की पहली एआई टीचर को लॉन्च किया गया है। और ये जो एआई टीचर आप देख रहे हैं, इस टीचर को फीमेल टीचर का लुक दिया गया है, ठीक है, और इस टीचर का नाम आयरिस दिया गया है, ठीक है। और एक और फैक्ट याद रखो कि देश की पहली एआई न्यूज़ एंकर को क्या नाम दिया गया था? तो देश की पहली एआई न्यूज़ एंकर को लीसा नाम दिया गया था। ये फैक्ट जो हैं क्वेश्चन बनकर आते हैं एग्जाम में। भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दी ऑर्डर ऑफ ड्रुक ग्यालपो प्राप्त करने वाले पहले विदेशी नेता कौन बन गए हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा ये पीएम नरेंद्र मोदी जी बन गए हैं। तो दोस्तों याद रखना, मार्च 2024 में पीएम नरेंद्र मोदी जी को भूटान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार ऑर्डर ऑफ the Druk Gyalpo से सम्मानित किया गया और पीएम मोदी जी भूटान का ये सर्वोच्च सम्मान पाने वाले पहले विदेशी नेता बन गए हैं। बताइए, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन सेवा का उद्घाटन कहाँ पर किया है? भारत की पहली under water what under water metro train सेवा का उद्घाटन पीएम नरेंद्र मोदी जी ने पश्चिम बंगाल के कलकत्ता में और हुगली नदी के नीचे किया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के द्वारा वित्त पोषित पहला गो अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के किस जिले में बनाया जा रहा है? तो दोस्तों याद रखना, पहला गो अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में बनाया जा रहा है। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और ये पूरी तरह से केंद्र सरकार के द्वारा वित्त पोषित है। बताइए, समान नागरिक संहिता यानी कि दोस्तों समान नागरिक संहिता को क्या कहा जाता है? यूनिफॉर्म सिविल कोड कहा जाता है, शॉर्ट में इसको यूसीसी कहा जाता है। तो यूसीसी को अपनाने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बन गया है? ये बन गया है उत्तराखंड। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए, हाल ही में सभी आवारा कुत्तों की नसबंदी करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया? सभी आवारा कुत्तों की नसबंदी करने वाला दुनिया का पहला देश ये भूटान बन गया है। बताओ, विश्व की पहली चिकनगुनिया वैक्सीन को किस देश के द्वारा मंजूरी दी गई है? तो विश्व की पहली चिकनगुनिया वैक्सीन को अमेरिका के द्वारा मंजूरी दी गई है।
ठीक है, याद रखना। और अमेरिका के खाद्य और औषधि प्रशासन ने इसको मंजूरी दी है और ये जो दुनिया की पहली चिकनगुनिया वैक्सीन है, इसको एक्सचिक नाम दिया गया है और इसको एक फ्रांसीसी बायोटेक कंपनी वेलनेवा के द्वारा तैयार किया गया है। और इसी क्रम में बताओ कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा अनुशंसित मेनिनजाइटिस रोग के लिए एक नया वैक्सीन, इसको नाम दिया गया है मैन फाइव सी बी। तो मेनिनजाइटिस रोग के खिलाफ एक नया वैक्सीन शुरू करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? दोस्तों ये बन गया है नाइजीरिया। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और याद रखना मेनिनजाइटिस रोग के खिलाफ जो नया वैक्सीन है, इस वैक्सीन का नाम है मैन फाइव सी बी। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस आईआईटी संस्थान ने स्वाइन फीवर, जो कि सुअरों की एक अत्यधिक संक्रामक वायरल बीमारी है, तो स्वाइन फीवर के लिए भारत की पहली रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन किस आईआईटी संस्थान ने विकसित करी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा आईआईटी गुवाहाटी ने ये जो वैक्सीन है इसको विकसित किया है। इसी क्रम में बताओ, मेनिनजाइटिस रोग के खिलाफ नया टीका पेश करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? तो मेनिनजाइटिस रोग के खिलाफ एक नया टीका पेश करने वाला जो पहला देश है ये नाइजीरिया देश बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर के इलाज के लिए किन संस्थानों ने भारत की पहली स्वदेशी नेक्सकार टी सेल थेरेपी विकसित करी है जिसे राष्ट्रपति ने लॉन्च किया है? तो दोस्तों दो संस्थान हैं, एक आईआईटी मुंबई और दूसरा टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई का। ठीक है, इन दोनों ने इस थेरेपी को विकसित किया है और इसको राष्ट्रपति ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, जमानत पर रिहा किए गए आरोपियों के पैर में जीपीएस ट्रैकर लगाने वाली देश की पहली पुलिस कौन बन गई? तो दोस्तों ऐसे आरोपी जिनको जमानत पर छोड़ा जाता है वो कहीं भाग ना जाएं या फिर किसी आरोप में, किसी क्राइम में वो संलिप्त ना हो जाएं, तो उनको ट्रैक करने के लिए एक जीपीएस ट्रैकर मशीन लगाई गई और ऐसा करने वाली पहली पुलिस जो है ये जम्मू कश्मीर पुलिस बनी है। ठीक है, हाल ही में पुलिस व्हाट्सएप चैनल लॉन्च करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा है? पुलिस के लिए व्हाट्सएप चैनल लॉन्च करने वाला जो पहला राज्य है ये है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन सा राज्य अपने सभी जिलों में होल मार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला पहला राज्य बना? तो होल मार्किंग केंद्र स्थापित करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? दोस्तों ये बन गया है केरला। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए, हाइब्रिड पिच तकनीक का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम कौन सा बना? तो हाइब्रिड पिच तकनीक का उपयोग करने वाला भारत का पहला स्टेडियम ये धर्मशाला स्टेडियम बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज कहाँ पर बनकर तैयार हुआ है? तो दोस्तों ये चित्रकूट में बनकर तैयार हुआ है। थोड़ी सी डिटेल हम जानेंगे तो चित्रकूट का एक तुलसी सबरी झरना है और इस झरने में उत्तर प्रदेश के पहले ग्लास स्काई वॉक ब्रिज का निर्माण किया गया। भगवान राम के धनुष और तीर की तरह दिखने वाला ये आकर्षक पुल है और इस पुल के निर्माण में तीन दशमलव सात शून्य करोड़ रुपए की लागत आई है और ये जो ब्रिज है ये कोदंड वन क्षेत्र में तैयार किया गया है। ठीक है, बताइए हाल ही में पहला वैश्विक असमानता पुरस्कार 2024 किसने जीता? पहला वैश्विक असमानता पुरस्कार है और ये वीना अग्रवाल और जेम्स के वॉइस ने जीता है। तो डी ऑप्शन करेक्ट होता है, उपर्युक्त दोनों जनों ने ये पुरस्कार जीता है। ठीक है, और क्यों जीता है? तो वैश्विक असमानताओं को समझने में किए गए उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए ये पुरस्कार इनको दिया गया। बताओ देश के पहले तैरते हुए सीएनजी स्टेशन का निर्माण कहाँ पर किया गया? तो तैरते हुए देश के पहले सीएनजी स्टेशन का निर्माण जो है ये किया गया है उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवत गीता पर हाथ रखकर शपथ लेने वाले पहले भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई सीनेटर का नाम क्या है? तो ये जो सीनेटर टर्म है इसको हम मंत्री भी बोल सकते हैं अपनी भाषा में, मतलब अपने यहाँ मंत्री बोला जाता है और ऑस्ट्रेलियाई ऑस्ट्रेलिया में इसको सीनेटर कहा जाता है। तो भगवत गीता पर हाथ रखकर शपथ लेने वाले भारतीय मूल के जो पहले ऑस्ट्रेलियाई मंत्री हैं ये कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं वरुण घोष। वी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए बी डब्ल्यू एफ की विश्व रैंकिंग में 10 हफ्तों तक विश्व की नंबर वन स्थान पर रहने वाली पहली भारतीय जोड़ी कौन सी बनी है? तो दोस्तों ये बनी है सात्विक साईराज रंगीरेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी। और ये जोड़ी जो है ये पिछले डेढ़ साल से चर्चाओं में है, मतलब कई सारे रिकॉर्ड इस जोड़ी ने बनाए हैं। उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर देश का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी बन गया? तो देश का पहला एआई सिटी ये यूपी का लखनऊ शहर बना है। ठीक है, बताइए हाल ही में कौन सड़क सुरक्षा बल लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य बन गया? तो सड़क सुरक्षा बल यानी कि रोड सेफ्टी फोर्स लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य पंजाब बन गया है। ठीक है, तो पंजाब सरकार ने सड़क व्यवस्था को मजबूत और दुरुस्त करने के लिए सड़क सुरक्षा बल यानी कि road safety launch force launch किया और ऐसा करने वाला पंजाब भारत का पहला राज्य बन गया। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने बताया कि इस बल में 144 तो वाहन हैं और 5000 कर्मचारी हैं जो लोगों की सुरक्षा के लिए 30 किलोमीटर पर सड़कों पर तैनात तैनात रहते हैं। बताओ, मार्च 2024 में प्रथम नेशनल क्रिएटर अवार्ड 2024 किसने प्रदान किए हैं? तो पहली बार नेशनल क्रिएटर अवार्ड प्रदान किए गए हैं और ये अवार्ड पीएम नरेंद्र मोदी जी ने प्रदान करे हैं। ठीक है, पहली बार ये अवार्ड दिए गए हैं। इनके बारे में थोड़ी सी डिटेल भी जान लो। देखो, मोदी जी ने मार्च 2024 को नई दिल्ली के भारत मंडपम में प्रथम नेशनल क्रिएटर अवार्ड 2024 प्रदान किए गए और ये जो अवार्ड हैं ये देश भर के 23 लोगों को नेशनल क्रिएटर अवार्ड दिए गए हैं। अच्छा, इस पुरस्कार की शुरुआत 2024 में करी गई सकारात्मक बदलाव लाने के लिए और रचनात्मक यानी कि क्रिएटिव तरीके से कुछ करने के लिए ये अवार्ड दिए गए। ठीक है, और पता है तेईस लोगों को ये अवार्ड दिए गए, लेकिन हमें तेईस के तेईस नहीं पढ़ना, हमें पढ़ना है जो महत्वपूर्ण है। तो सर्वश्रेष्ठ रचनाकार का अवार्ड जया किशोरी को दिया गया है। ठीक है, आप लोगों ने इनको सुना होगा, ये जो हैं जो है मतलब प्रवचन वगैरह करती हैं। ठीक है, ग्रीन चैंपियन का अवार्ड पंक्ति पांडे को, सर्वश्रेष्ठ कहानीकार का अवार्ड कीर्तिका गोविंदा स्वामी को, cultural ambassador of the year का अवार्ड गायिका मैथिली ठाकुर को, ये भी आपने देखा होगा, मैथिली ठाकुर काफ़ी प्रसिद्ध गायिका हैं। और टेक कैटेगरी में सर्वश्रेष्ठ क्रिएटर का अवार्ड गौरव चौधरी को दिया गया है। नमस्कार दोस्तों, है ना, ये मतलब गौरव चौधरी भी आपने देखा होगा। पसंदीदा ट्रेवल क्रिएटर के लिए कामिया जानी को अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुर्गमता का महासागरीय ध्रुव पॉइंट निमो तक पहुंचने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो दोस्तों ये बने हैं क्रिस ब्राउन। हम डिटेल से क्वेश्चन को आसान भाषा में समझते हैं। देखो दोस्तों, जो क्रिस ब्राउन है, आप लोग फोटो इनका देख रहे हैं, ये ब्रिटेन के हैं। ठीक है, और ये प्रशांत महासागर में एक दुर्गमता समुद्री पॉइंट है, उस पॉइंट का नाम है पॉइंट निमो। ठीक है, या फिर एक बिंदु है और दुर्गमता भरा है, मतलब यहाँ पर पहुँचना आसान नहीं होता। और इस तक पहुँचने वाले इतिहास के पहले व्यक्ति क्रिस ब्राउन बने हैं। पॉइंट निमो दक्षिण प्रशांत महासागर में एक काल्पनिक बिंदु है जो कि ज़मीन से बहुत दूरी पर स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ पर खोला गया? भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर ये बिहार के पटना में खोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने भारत के बाहर किस देश में पहले जन औषधि केंद्र खोलने का ऐलान किया है? दोस्तों मोदी जी ने भारत के बाहर मॉरिशस देश में पहले जन औषधि केंद्र खोलने का ऐलान किया। इससे क्या होगा, जो मॉरिशस के लोग हैं उनको भारत में बनी बेहतरीन क्वालिटी की जेनेरिक दवाइयों का लाभ मिल सकेगा। ठीक है, बताइए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस जगह भारतीय नौसेना के पहले मुख्यालय नौसेना भवन का उद्घाटन किया? तो अभी तक भारतीय नौसेना के पास कोई स्थायी मुख्यालय नहीं था। इसका जो उद्घाटन है रक्षा मंत्री ने अभी किया है, कहाँ पर? नई दिल्ली में।
ओके, तो मार्च 2024 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने नई दिल्ली में भारतीय नौसेना के पहले मुख्यालय नौसेना भवन का उद्घाटन किया। इससे पहले जो नौसेना है ये तेरह अलग अलग स्थानों से ऑपरेट किया जाता था, स्थायी मुख्यालय नहीं था अभी तक नौसेना का, ठीक है। और ये जो नौसेना का नया मुख्यालय बनकर तैयार हुआ है स्थायी, इसकी आधारशिला रक्षा मंत्री अरुण जेटली ने रखी थी 2014 में, ठीक है, याद रखना। अभी उद्घाटन राजनाथ सिंह ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस राज्य में स्टेनलेस स्टील क्षेत्र में भारत के पहले हरित हाइड्रोजन संयंत्र का उद्घाटन किया? तो ये कहाँ पर किया गया है? हरियाणा के हिसार में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा बन गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ये जम्मू कश्मीर बन गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। बताइए, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत का पहला कन्या सैनिक स्कूल खोला गया? भारत का कन्या सैनिक स्कूल ये यूपी में खोला गया और यूपी के मथुरा में खोला गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में गर्भपात को संवैधानिक अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रांस। बताओ, हाल ही में पर्यटन के लिए कश्मीर में ज़मीन खरीदने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला OTT platform C space launch किया? तो देखो, ऐसा पहला ओटीटी प्लेटफॉर्म जिस पर सरकार का स्वामित्व है, ठीक है, ये केरला राज्य ने लॉन्च किया है और इस ओटीटी प्लेटफॉर्म को सी स्पेस नाम दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट वन की हम बात करें तो बताइए, दुनिया की ऐसी पहली निजी कंपनी जिसने चांद की सतह पर सफलतापूर्वक मून लैंडर उतारा है। चांद की सतह पर सफ, सफलतापूर्वक मून लैंडर उतारने वाली दुनिया की पहली निजी कंपनी जो है ये कौन सी बन गई है? इंटुइटिव मशीन्स बन गई है, ठीक है। और ये निजी कंपनी किस देश की है? तो ये अमेरिका की एक निजी कंपनी है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट, हाल ही में कहाँ के डॉक्टरों ने पहली बार इंसान में सुअर की किडनी का सफलतापूर्वक प्रत्यारोपण किया है? तो इंसान में सुअर की किडनी का सफलतापूर्वक प्रत्यारोपण जो है ये अमेरिका के डॉक्टरों ने किया है, ठीक है। बताइए, पनडुब्बी पर्यटन सुविधा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा गुजरात।
नेक्स्ट है, विश्व का पहला पोर्टेबल आपदा अस्पताल किस देश में बनाया गया? दोस्तों विश्व का पहला पोर्टेबल आपदा अस्पताल है। पोर्टेबल मतलब इस अस्पताल को आपदा के समय ए, मतलब कहीं पर भी ले जाया जा सकता है उड़ाकर, आप लोग फोटो में देख पा रहे होंगे। और ये बनाया गया है कहाँ पर? अपने देश भारत में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, याद रखना। और ये जो पहला पोर्टेबल आपदा अस्पताल है, आरोग्य मैत्री क्यूब इस अस्पताल को नाम दिया गया। इसकी विशेषता ये है कि इस अस्पताल को एयरलिफ्ट किया जा सकता है, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। प्रोजेक्ट भीष्म के तहत इस हॉस्पिटल का निर्माण हुआ है। इसमें कौन-कौन सी सुविधाएं हैं? तो ऑपरेशन थिएटर है, मिनी आईसीयू भी है, वेंटिलेटर है, एक्सरे मशीन है, भोजन पानी आदि जो ज़रूरी सुविधाएं होती हैं वो सारी सुविधाएं इस हॉस्पिटल में दी गई हैं, ठीक है। भारत का पहला स्वदेशी विकसित ई ट्रैक्टर किसने लॉन्च किया? तो भारत का पहला स्वदेशी विकसित ई ट्रैक्टर इसको केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया है, ठीक है। सी ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। और ये जो स्वदेशी विकसित ई ट्रैक्टर है इसको प्राइमा ई टी इलेवन नाम दिया गया है। इस ट्रैक्टर को central mechanical engineering research institute के द्वारा विकसित किया गया है। ये कहाँ पर इंस्टीट्यूट? दुर्गापुर में। बताओ दोस्तों, डेकाकॉर्न बनने वाला पहला भारतीय ब्रांड कौन सा बन गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले आप डेकाकॉर्न समझो। तो देखो, डेकाकॉर्न एक ऐसी कंपनी होती है जिसका वैल्यूएशन 10 अरब डॉलर के पार पहुंच जाता है। कितना? 10 अरब डॉलर के पास यदि किसी कंपनी का वैल्यूएशन पहुंच गया तो वो कंपनी फिर डेकाकॉर्न बन जाती है, ठीक है। तो डेकाकॉर्न बनने वाला पहला भारतीय ब्रांड है आईपीएल, याद रखना, ठीक है। बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो आईपीएल का वैल्यूएशन है ये दस दशमलव सात अरब डॉलर पहुंच गया है, यानी कि 10 अरब डॉलर से ये पार हो गया। इसलिए I P, IPL जो है ये डेकाकॉर्न बनने वाला पहला भारतीय ब्रांड बन गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जो प्रथम रिकॉर्ड है, ठीक है, उनसे रिलेटेड हमने टॉप हंड्रेड क्वेश्चन को पढ़ लिया। और ये जो टॉप हंड्रेड क्वेश्चन थे सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, मतलब हमने क्वेश्चन का सिलेक्शन बहुत मेहनत से तैयार किया है, ठीक है। तो यदि आप इसी प्रकार के बेस्ट कंटेंट को पढ़ना चाहते हैं तो हमारी Current Affairs की ई बुक लॉन्च हो गई है। इस ई बुक में एक तो सिलेक्टेड टॉपिक हैं, साठ टॉपिक हैं, और इन सिलेक्टेड टॉपिक में आपको सिलेक्टेड क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, जो कि इम्पोर्टेंट है। और इसी ई बुक में आपको मंथली Current Affairs भी मिल जाएगा। Static GK की रामबाण ई बुक लॉन्च हो गई है, सामान्य विज्ञान की ई बुक लॉन्च हो गई है, ठीक है। तो इन सभी ई बुक को परचेस करके आप अपनी स्टडी को मजबूत बना सकते हैं। और दोस्तों एक टेस्ट के लिए क्वेश्चन दिया गया है आप लोगों के लिए, इसका आंसर बताना। इसी वीडियो से हमने इस क्वेश्चन को लिया है, कुष्ठ रोग से मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बन गया। और मैंने आपसे एक और क्वेश्चन पूछा था कि कुष्ठ रोग ये बैक्टीरिया से होता है कि वायरस से होता है, और ये किस बैक्टीरिया फिर या फिर किस वायरस से ये रोग होता है। ठीक है, आप हमें कमेंट करके बताइएगा। और उम्मीद करूँगा आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप अपना अपने दोस्तों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे। ठीक है, आपका लाइक हमें मोटिवेशन देता है और यदि आप शेयर करते हैं, अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं तो हमें अंदर से एनर्जी मिल जाती है और हम मेहनत करके आप लोगों के लिए बेस्ट कंटेंट बनाने का पूरा प्रयास करते हैं। तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो डालूं तो उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you दोस्तों, आपके बहादुर सर बहुत ही जल्दी लौटेंगे एक नए और ज़बरदस्त वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।